आज की रेसेपी है आलू का भड़ता इसके लिए आपको किस-किस की चीजों की जरूरत है यह देख लीज़ें सबसे पहले तो मैं लेती हूं 200 ग्राम का दही वो एक डिब्बा मैंने पूरा दाल दिया है 200 ग्राम की दही दही देख लीज़ेगा आपको जैसी लगे बस खटी ना हो दही जतनी ताजी रहेगी उतना अच्छा रहेगा इसके बाद यह मसाले लिए हैं लाल मेच मसाला है इसमें और हाफ टेबल स्पून हल्दी है नमक अपनी हिसाब से दालिए गरम मसाला चाट मसाला बलाक पापर ठ इसके बाद मैंने दाला है अधरक लहसन का पेस्ट एक चंबच यह मैंने दाला है एक कटी हुई शिम्ला मिच इसको आप बारिक भी काट सकते हो अपने हिसाब से मैंने इसको थोड़ा फाइन रखा है और मैंने इसमें दो टमाटर दाला है इसको भी अच्छे से काट के अब हम इसमें दालेनी चार उबले हुए अगर आपकी फामली बढ़ी है आप इसको और अच्छे से जादो कॉंटिटी में बनाना चाहते है तो आप आलू की कॉंटिटी बढा सकते हैं यह मैंने चार आलू उबाल लिये तो और इसको मैश करके मैंने पहले से ही रख लिया अगर आप मेरे चैनल पर नई है तो प्रिए उब आ ने भी रीड्वीर को लाइक करें शेर करें सबस्क्राइब करें और विशुछी देखनी है तो जाके मेरे उसमें देख सकते हैं और यहां मैंने मत्र दाल लिये मत्र को भी मैंने पहले से उबाल लिया था के सबिक और द जाना है इसको कवर करके आप रख दीजिए कम से कम 10-15 मिनिट के लिए जादा नहीं इसको रख लीजिए फिर आप पैन लीजिए उसमें आउयल बाले कोईल करम होने के बाद मैंने इसमें प्याज शामिल कर दी है यह मैंने एक बारी कटी हुई प्याज ली है इसमें मैंनेे हलदी आधा चमबच लालमिष बाला है और और यहां थीन हरी मिर्चे कटी हुई डाले याद रखेगा हमने आलू को मैश पनाया है उसमें भी हमने लालमिष दाली है तो अब विछ और भी मैं और तीखा अपने हिसाब से कर सकते हैं मैंनेज यह हमने इसको हटा दिये इसका स्मोक पूर अबजर्व हो चुका है हालू में अभी हम पूरा भरता उठा के प्यास में शामिल कर दिये बहुत एजी और सिंपल सी रेसिपी है आप चाहें तो इसको अभी ट्राइ कर ले या आपके महमान आया अब दब बन करते हैं इसमें कोई भी आपको महनत और जिन्डट करने की जरुवत नहीं है अलता है कि झाल कि अपाल बस्ताव जाएव कारे इंग। बार बस्ताव कारे अधु आएव कारे छिए आएव थाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो